दोस्तो यह दुनिया की आखरी सडक जी हाँ यह दुनिया की आखरी सडक है यहां किसे को नहीं मिलती अकेले जाने के एजाज़त दोस्तो आपने सायद ही कभी दुनिया की आखरी सडक के बारे में सुना होगा आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि दुनिया की आखरी सड़क आखर कौन सी है कहां पर है वो कहां जाती है जिसे दुनिया की आखरी सड़क कहा जाता है दरसल उत्तरी धुरू प्रितिवी का सबसे सुदूर बिंदू है जहां पर प्रितिवी की धूरी घूमती है या नारवे का आखरी छोर पर है यहां से आगे जाने वाले रास्ते को ही दुनिया की आखरी सडक माना जाता है इस सडक का नाम E69 है जो प्रितिवी के छोर और नारवे को आपस में जोडती है दोस्तो इस सड़क के आगे कोई अन्य सड़क नहीं है क्योंकि इसके आगे बर्फ के अलावा सिर्फ समुद्र है समुद्र दिखाई देता है दोस्तो पताते हैं कि E69 एक हाइवे है जिसके लंबाई करीब 14 किलोमीटर है इस हाइवे पर ऐसी कई जगहे हैं जहां अकेले पैदल चलना या गाड़ी चलना भी मना है इस सड़क पर अकेले जाना मना है यहां जाने के लिए आपको कई लोगों के साथ जाने का अनुमत मिलती है इसके पीछे वज़ा यह है कि हर तरव बर्फ की मोटी चादर बिची होने के कारण यहां खो जाने का खत्रा हमेशा बना रहता है इसलिए इस सड़क पर किसी को भी जाने नहीं दिया जाता है उत्तरी ध्रोके पार्स होने के कारण यहां सर्दियों के मौसम में ना तो राते खत्म होती है और ना ही गर्मियों में कभी सूरज डुपता है कभी कभी तो यहां लगबग 6 महिने तक सूरज ही नहीं दिखाई देता सर्दियों में यहां का तापमान माइनस 43 डिग्री से माइनस 26 डिग्री सेल्सियस के पीछ पहुच जाता है और दोस्तो गर्मियों में यहां का तापमान औसत जमाओ 22 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है दोस्तों यही नहीं इतना ठंड होने के बावजूद भी यहां लोग रहते हैं पहले यहां सिर्फ मचली का कारोबार होता था लेकिन साल 1930 से इस जगा का विकास होना सुरू हुआ करीब चार साल बाद यानी 1934 में यहां के लोगों ने मिलकर फैसला किया कि यहां सैलानियों का स्वागत किया जाना चाहिए ताकि उनकी कमाई का एक अलग जरिया बन जाए उसके बाद यहां तमाम तरह के रेस्तरा और जोटे मोटो होटल बन गए अब दुनिया भर से लोग उत्तरी ध्रू घूमने के लिए आते हैं दोस्तों यहां उन्हें एक अलग दुनिया में होने का एहसास होता है यहां डोपता हुआ सूरज और पोलर लाइट्स को देखना अपने आप में बहुत रोवन्चक होता है यहां आपको गहरे निले आस्मान में कभी हरी तो कभी गुलावी रोशनी देखने को मिलेगी पोलर लाइट्स को अरूरा भी कहा जाता है यहां रात के समय दिखाई देता है वो भी तब जब आस्मान में घोर अधेरा छाया होता है तो दोस्तो इस वीडियो जानकरी आपको कैसी लगी? प्लीज लाइक, कमेंट और सेयर करके जोर बताना बागी दोस्त यदि इस तरह के और वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो दोस्तो इस वीडियो के नीचे वाले लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि दोस्त इस तरह के जब भी कोई वीडियोज हम अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुचे